तो दोस्तों अभी जो आप ये ऑडियो सुन रहे हो ना, इस ऑडियो को ना मैंने एडिट किया है और ना मैंने कोई ट्रिक लगाया है, ये मेरा नॉर्मल ऑडियो है। लेकिन अभी जो आप दोस्तों आप जो ऑडियो सुन रहे हो, यहाँ पर मैंने एक ट्रिक लगा दिया है, ऑडियो को थोड़ा सा एडिट कर दिया है और अभी आप लोगों को मेरा ऑडियो काफी ज्यादा क्लियर एंड क्रिस्प सुनाई दे रहा होगा। अब दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, हमारे youtube वीडियो को इंगेजिंग बनाने में दो तीन चीज जो है मैटर करता है। पहला, वीडियो का क्वालिटी अच्छा होना चाहिए, दूसरा वीडियो एडिटिंग अच्छा होना चाहिए एंड तीसरा ऑडियो का भी क्वालिटी अच्छा होना चाहिए। ऑडियो का क्वालिटी क्या होता है कि किसी किसी का देखिएगा दोस्तों वोकल जो होता है, जो वॉइस होता है वो इतना अच्छा होता है कि वैसे नॉर्मली में ही सुनने में मजा आता है, लेकिन किसी किसी का वॉइस ना थोड़ा सा बोरिंग होता है, इरिटेटिंग होता है एक तरह से आप बोल सकते हैं, बहुत ज्यादा मतलब कि अच्छा नहीं लगता सुनने में, स्वीट नहीं लगता, तो लोगों को इंगेजिंग वो वीडियो बना नहीं पाता। तो अब बोलोगे भाई भगवान ने तो मेरा ऑडियो ही वैसा दिया, मेरा वॉइस ही गॉड गिफ्टेड वैसा ही है, तो मैं इसको अब कैसे बदल सकता हूँ? तो आप अपने वॉइस को तो नहीं बदल सकते, लेकिन हाँ उसी वॉइस को आप क्लियर एंड क्रिस्प बना सकते हैं अपना कुछ एडिट करके, थोड़ा ट्रिक लगा करके। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपके पास नॉर्मल सा कोई भी mic हो या फिर mic नहीं भी हो, यहाँ तक कि मैं बता दूं अगर mic नहीं भी हो और अगर चार पांच सौ का कोई mic हो तो भी आप अपने ऑडियो को अपने फोन से, ठीक है, मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि पीसी से एडिट करना है, अपने मोबाइल फोन से मैं आपको आज की इस वीडियो पे सिखाऊंगा कि आप अपने ऑडियो को कैसे क्लियर एंड क्रिस्प बना सकते हैं एडिट करके। अभी तक वीडियो एडिटिंग तो सीखा है, ऑडियो एडिटिंग भी सीख लो। ऑडियो को थोड़ा सा एडिट कर लोगे ना, क्या होगा, वीडियो और ज्यादा मजा आने लगता है, लोगों को सुनने में मजा आएगा, तो वीडियो इंगेजिंग बनने लगेगा। तो उससे क्या होगा, वॉच टाइम ज्यादा आएगा, एवरेज व्यू ड्यूरेशन ज्यादा आएगा, जिससे आपका वीडियो भी वायरल होने की संभावना होती है। तो ऑडियो को भी एडिट करना आपको सीखना जरूरी है। तो वीडियो पे दोस्तों आप लोग एंड तक बने रहना, मैं चलिए बताऊंगा कैसे ऑडियो को एडिट करना अपने फोन से। एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको करना क्या है कि देखिए, सबसे पहले तो दो तीन चीजों का ध्यान रखना। पहला एक तो मेन जो चीज है उसका आपको ध्यान रखना होगा कि आपके रूम के अंदर में एको नहीं होना चाहिए। अगर आपका खाली खाली सा रूम होगा, कुछ सामान वगैरह नहीं है, तो आपको बहुत ज्यादा एको आएगा आपके ऑडियो पे। तो अगर आपको एको हटाना है तो आप दो तीन तरीका लगा सकते हैं बहुत कम खर्चा में। जैसे क्या करना, घर का कोई भी अगर कपड़ा वगैरह भी है ना तो दीवार पे, वॉल पे टांग देना, जिससे क्या होगा ना, एको कम हो जाता है। यहाँ तक कि मैंने अपने दीवार पे भी यहाँ पर कपड़ा टांग के रखा ब्लैक कलर का, तो इसे एको हटाने के लिए ही मैंने रखा था। ऊपर से मेरा रूम काफी ज्यादा भरा भरा सा है, सोफा वगैरह लगा हुआ है, तो उतना एको नहीं आता। बट आपको अगर अपने रूम का एको अगर हटाना है तो कपड़ा वगैरह टांग देना है, एको आएगा तो वॉइस आपका अच्छा नहीं लगेगा सुनने में। तो ये चीज का आपको ध्यान रखना है। अब जो है दूसरा क्या करना है कि आप नॉर्मल सा कोई भी अगर mic से ये करते हो, वीडियो शूट करते हो, बोया का अगर आपके पास mic है या फिर mic नहीं है, अगर mic नहीं है तो आपको दो फोन का जरूरत पड़ जाएगा, अगर mic है तो फिर एक ही फोन से हो जाएगा। अगर mic नहीं है ना तो क्या करना पता है, एक फोन से वीडियो शूट करना और एक फोन से ऑडियो रिकॉर्डिंग ऑन करके ऐसे करके कहीं पर रख देना या फिर पॉकेट पर रख लेना, और इस तरह या फिर पकड़ करके भी बोल सकते हैं जहां से ऑडियो यहाँ से रिकॉर्ड होगा, और फिर बाद में दोनों को सिंक करना पड़ेगा। लेकिन मुझे यहाँ तक पता है कि मैक्सिमम लोगों के पास तो mic तो है, चाहे वो वायर वाला नॉर्मल सा mic हो चार पांच सौ का, लेकिन mic आपके पास है। तो अगर आपके पास नॉर्मल सा एक mic है, तो जैसे कि मेरे पास ये रॉड का mic से रिकॉर्ड हो रहा है अभी ये ऑडियो, तो इसी को मैंने एडिट किया है जो कि अभी आप लोग सुन रहे हो। अब जब ऑडियो आपका रिकॉर्ड हो जाएगा आपके वीडियो के साथ, जैसे कि ऑडियो रिकॉर्ड हो गया, तो उस ऑडियो को आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, मतलब कि वीडियो को आपको एमपी थ्री फॉर्मेट में पहले कन्वर्ट कर लेना अपने फोन पे। अब उस ऑडियो को आपको रिकॉर्ड करना होगा लेक्सिस ऑडियो एडिटर बोल के एक एप्लीकेशन है जो प्ले स्टोर पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब इस वाले एप्लीकेशन को अपने फोन पे आपको इंस्टॉल कर लेना है, लेक्सिस ऑडियो एडिटर।
अब एडिट कैसे करना है चलिए मैं आगे दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है एप्लीकेशन का, जिसका नाम है लेक्सिस ऑडियो एडिटर। अब आपको करना क्या है कि सबसे पहले तो अगर आपका फाइल में अगर आपका ऑडियो है तो यहाँ से आप इंपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। इंपोर्ट में क्लिक करके आपका पूरा फाइल ओपन हो जाएगा। अदरवाइज अगर आपको डायरेक्ट यहाँ से रिकॉर्ड करना है तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एक ऑडियो रिकॉर्ड करके एडिट करके मैं आपको सिखाता हूँ ऑडियो को कैसे एडिट करना है। तो अभी जैसे यहाँ पर रिकॉर्डिंग ऑन करने के लिए रेड वाला जो पॉइंट है वहाँ पर दबा देने से रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा, ये देख सकते हैं। तो हाई एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि आप कैसे अपने ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने डेमो के लिए एक जो है ऑडियो रिकॉर्ड कर लिया, देख सकते हो पूरा ग्राफ में आ चुका है। अब इसको मैं प्ले करके सुना देता हूँ विदाउट एडिटेड कैसा ये सुनाई दे रहा है, ठीक है। तो हाई एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो। तो कुछ इस प्रकार का भी आपको सुनाई दे रहा है। अब इसको एडिट करके करने के लिए मैं सिखा रहा हूँ। जैसे कि अभी आप लोग जो वॉइस सुन रहे हैं ना, ये भी एडिटेड किया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले एडिट करने के लिए दोस्तों क्या करना है कि सबसे पहले आपको थ्री डॉट पे जाना है, ठीक है। थ्री डॉट जो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है, आपका अगर एंड्रॉइड फोन होगा तो इधर आपका राइट साइड में आएगा, ठीक है, मेरा लेफ्ट साइड में आ रहा है। अब यहाँ पर इफेक्ट्स में जाना है और सबसे पहले यहाँ पर आपको करना है नॉइज रिडक्शन, ठीक है। नॉइज रिडक्शन में क्या होगा कि जो भी नॉइज अगर अगल बगल से कुछ भी आया है तो वो आपका खत्म हो जाएगा। तो नॉइज रिडक्शन में क्लिक कीजिए और ये जो देखिए अभी जो आपको दिख रहा है, जो भी आपको सेटिंग्स यहाँ पर दिख रहा है, फिफ्टी में रखना है, डीबी हंड्रेड परसेंट करना है, वन एम एस और ट्वेंटी थाउजेंड हर्ज में आपको रखना है। उसके बाद अप्लाई कर देना है। तो ये जो नॉइज जो भी था इस ऑडियो पे, ये नॉइज पूरा हट चुका है अभी, ठीक है। अब फिर से दोस्तों थ्री डॉट पे जाना है, उसके बाद यहाँ पर आपको चले जाना है यहाँ पर इफेक्ट्स में, उसके बाद यहाँ से जाना है आपको इक्वलाइजर पे, ठीक है, एम्पलीफायर जहाँ पर लिखा हुआ वहां पर क्लिक करना है। अब दोस्तों ये जो देख सकते हो ना, इधर जो आपका राइट साइड में जो है वो आपका ट्रेवल है, उसको अगर आप हाई कर दोगे तो ट्रेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। और इधर लेफ्ट साइड में जो भी है ये सारा बेस का है, इधर जितना ज्यादा आप ऊपर नीचे करोगे ये बेस आपका जो है कम ज्यादा होगा। तो मैंने जैसे कि अपना देखिए ऑडियो का मैंने कुछ इस तरह का सेटिंग रखा है, ट्रेवल को हाई कर दिया और बेस को थोड़ा सा बढ़ा करके रखा हुआ है। तो आप अपने हिसाब से आप अपने ऑडियो को यहाँ पर एडिट कर लेना, ठीक है, यहीं पे सारा खेला है। तो मैंने कुछ इस प्रकार का रखा हुआ है सेटिंग। अब यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ अप्लाई, अप्लाई कर दिया। अब थोड़ा सा मैं सुन के दिखाता हूँ, सुना करके, ठीक है,
स्टार्ट हो जाएगा, ये देख सकते हैं। तो हाई एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो।
अभी वॉइस बहुत ज्यादा एम्पलीफाई हो गया है, ठीक है, मतलब हाई हो गया है, पहले बहुत ज्यादा दबा दबा हुआ सा आवाज आ रहा था। अब दोस्तों अब फाइनल चीज आपको एक करना है, थ्री डॉट पे जाना है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इफेक्ट्स में जाइए और नॉर्मलाइज कर दीजिए, मतलब जो भी आपने एडिट वगैरह किया है वो थोड़ा नॉर्मल हो जाएगा, नॉर्मलाइज के मैंने कर दिया। अब दोस्तों ये फाइनल मेरा जो ऑडियो है ये रिकॉर्ड हो चुका है, मतलब एडिट हो चुका है। अब देखिए
स्टार्ट हो जाएगा, ये देख सकते हैं। तो हाई एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों
अब ये देखिए ये विदाउट mic मैंने किया, अभी कोई mic वगैरह देखे नहीं है, डायरेक्ट आईफोन का जो है ना डायरेक्ट मैं कर रहा था अभी डेमो के लिए, मैं जस्ट एडिट करके आपको दिखा रहा था। लेकिन अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हो वीडियो का, इसको मैंने अच्छे तरीके से एडिट किया है और ये mic से रिकॉर्ड भी हो रहा है, तो ये चीज का ध्यान रखना, ठीक है। जस्ट मैंने यहाँ पर एडिट करके आपको मैंने दिखा दिया कि एडिट कैसे करना है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ऑडियो का एडिट कैसे करना है। तो दोस्तों I hope आप लोगों को समझ में आ गया है कि आप अपने कैसे ऑडियो को रिकॉर्ड करोगे और कैसे एडिट करोगे, पूरा डिटेल में मैंने बता दिया है। आप अपने तरीके से थोड़ा सा बेस है, ट्रेवल है, उसको अपने तरीके से सेलेक्ट कर लेना। एंड आज का ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए आज की इस वीडियो पर इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।